हाई एवरीवन वन्स अगेन वेलकम बेक तो माई यूटूब चैनल माई नेम इस भावना बिस्ट और आज की इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं बीए इंग्लिश ओनर फिफ सेमिस्टर के सब्जेक्ट्स सो डैल उनिवस्टी में आप लोग का सेमिस्टर सिस्टम होता है और फिफ्ट सेमिस्टर में आप लोग के कौन के सब्जेक्ट्स रहने वाले हैं वो मैं आपके साथ डिसकस करने वाले हूँ ठीक है तो वीडियो को शुरू करते हैं और अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो प्लीज आप सभी सब्सक्राइब कर लिए जीए, आपको मेरे चैनल पर Delhi University के सारे अपडेट्स मिलते रहते हैं, ठीक है, Delhi University में से Cr измен, Subject, Paper वगरा सब सेम होते हैं, ओके, तो देख लेते हैं, core courses कोँन से हैं, अब यह Honors का subject है, honors पर पर सॉल्ए, तो इसमें, आपके core course होते हैं, core paper होते हैं, honors के program में, तो आपका जो paper 11 है, वो कौन सा है, Women's Writing and paper 12 कौन सा है, British Literature, the Early 20th Century, अब आप सोचोगे paper 11th क्यों लिखा, paper 12th क्यों लिखा, paper 1 क्यों नहीं लिखा, क्योंकि आप लोग first semester से पढ़ते आ रहे हो, अब यह आपका कौन से semester हो चुका है, 5th हो चुका है, ठीक है, तो first semester में आपका paper 1 था, paper 2 था, फिर आपके subjects बढ़े होंगे, फिर semester 2 में paper 3, paper 4, paper 5, ऐसे करते-करते अब आपका यह paper 11th हो चुका है, ठीक है, यानि कि आपने अभी तक English में, आपने अभी तक अपने English Honors के 10 paper पढ़ लिये हैं, main papers की बात कर रहे हैं, अब यह आपका paper 11 कौन सा है, women's writing, और यह कौन सा है, next, आपका DSE, यानि कि Discipline Specific Elective, इसमें सापको एक चूस करना होगा, Literature for Children and Young Adults, Modern Indian Writing and English Translation, इसमेरे कोई चौइस होती है वैसे तो, बढ़ हम कुछ क्या नहीं सकते, क्या पता, आपका college आपको यही दे दे, तो यही है आपके paper में बस, यही given है, देख लो, एक आपका core, यह जो आपके दो core courses हो गए, और DSE हो गया, ठीक है, मेभी इसमें choice ना हो, देखो, यह तो compulsory है, और यह भी आपके compulsory लग रहे है मुझे, क्योंकि देखो, आपको स्रिफ तीन paper ने पढ़ाई जाएंगे, आपके चार paper तो होई गई, तो यह आपको दो paper पढ़ने होंगे, बागी choice भी हो सकती है, कुछ नहीं क्या सकते है, D.U. का जो हो चेंज होता रहता है, मेन आपको देखना है, अपने main paper, तो आपके main paper कौन से हैं, paper 11 और paper 12, जो मेन आपको बता दियें, ठीक है, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर अपने friends के सार, share कर दीजिए, और आप सभी बच्चे, Telegram गूरूप पो जोईन कर लिए जिए, आप मुझे Instagram पे follow कर सकते हैं, इस वीडियो में सरफ इतना ही, अब हम मिलेंगे अपने दूसरी वीडियो में, तब ते के लिए, टेक क्यार, बाई बाई,